हेलो दोस्तों आईए सुनते हैं बुद्ध होतार की कथा बुद्ध होतार में विश्णु भगवान बुद्ध की रूप में असुरों को वेद की सिक्षा के लिए प्रकट हुए थे गौतम बुद्ध बौत धर्म के परवर्थक थे राजकुमर सिधार्थ के रूप में उनका जन 563 इस्वी पूरु तथा मृत्यु 483 इस्वी पूरु में हुई थी उनको इस विश्व के सबसे महान व्यक्तियों में से एक माना जाता है हिंदु धर्म ने बाद में बुद्ध को विश्णु भवान का एक अवतार माना है लेकिन इसे इस तरीके से पेस किया गया है जिसे ज्यादातर बौध अश्विकार और बेहद अप्रिये मानते हैं कुछ हिंदु लेख को जैसे जैदेव ने बाद में यह भी कहा है कि बुद्ध विश्णु भवान के अवतार तो है लेकिन विश्णु भवान ने ये अवतार वेद का प्रचार करने के लिए नहीं बलकि अंधा दून कर्म कांड और वैदिक पसुबली रोकने के लिए किया था तो दोस्तों यह थी बुद्ध अवतार की कथा